Salaar के तरफ से फाइनली कोई ऑफिशियल न्यूज आई है भाई लोग, जो आपके अंदर चल रहे कुछ एक सवालों के जवाब तो जरूर दे देंगी। वैसे Hombale फिल्म्स ने हाल ही में एक ऑफिशियल अपोलॉजी पोस्टर रिलीज करते हुए कहा है कि हम लोग आपके Salaar के प्रति बेइंतहा प्यार को अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन हमें कुछ अनअवॉइडेबल सिचुएशंस की वजह से Salaar की 28 सितंबर की Release Date पोस्टपोन करनी ही पड़ेगी। प्लीज अंडरस्टैंड कि हमारा ये डिसीजन बहुत ज्यादा ध्यानपूर्वक लिया गया है ताकि हम आपको एक एक्सेप्शनल सिनेमैटिक एक्सपीरियंस दे सके। Salaar की फाइनल Release Date बहुत ही जल्द रिवील की जाएगी, तब तक हम Salaar फिल्म को फाइनल टचअप दे रहे हैं। सो ऐसा सब कुछ लिखा हुआ है। सो फिलहाल ये तो ऑफिशियल हो ही गया है कि Salaar पोस्टपोन है, लेकिन अभी भी ये क्लियर नहीं हुआ है कि वो आएगी कब। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जवान के ताबड़तोड़ चलने की वजह से Salaar पोस्टपोन हो गई है, तो कुछ लोग इस फिल्म को सपोर्ट करते हुए बोल रहे हैं कि फिल्म जब भी आएंगी प्यार तो उतना ही मिलेगा। लेकिन जहां तक ऑफिशियल न्यूज है कि फिल्म के पोस्ट प्रोडक्शन पर अभी भी काम चल रहा है, सो लेट तो होगा ही। अगेन अंदरूनी न्यूज की माने तो मूवी नवंबर के आसपास रिलीज हो सकती है, यानी लगभग दो महीने बाद। बट मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि अगर इनका पोस्ट प्रोडक्शन बाकी था तो फॉरेन में प्रीमियर शोज को अनाउंस कैसे कर दिया था। इवन सारे टिकट्स भी बिक चुके थे, हालांकि उन्होंने सारे टिकट्स के पैसे रिफंड कर दिए थे। सो अब Hombale वाले ही जाने कि एक्चुअल इशू क्या है। लेकिन अभी फिलहाल Salaar पार्ट वन सीज फायर पर फिर एक बार कमिंग सून का ठप्पा लग गया है, यानी डायनासोर जो है फिलहाल अपने जुरासिक पार्क में ही आराम करने वाला है। बाकी आपको क्या लगता है क्यों ये मूवी पोस्टपोन हुई और अब फाइनल Release Date क्या होनी चाहिए, comment में जरूर बताना। मिलता है अगले वीडियो में, बाय।